मंच पर विराजमान न्यायमूर्ति श्रीमान अरुण कुमार जी मिश्र, न्यायमूर्ति श्रीमान कमलेश्वर जी, श्रीमान आलोक कुमार जी, बहन नीरजा जी, प्रकाशक महोदय और सभागृह में उपस्थित सम्माननीय बंधुओं, आदरणीय बहनों, एक पुस्तक के विमोचन के इस अवसर पर हम लोग एकत्रित हैं और पुस्तक है सारे इस ram mandir के विषय में जो न्यायालयों का निर्णय, उस संबंध में जो पक्ष रखे गए उससे संबंधित। 1528 में यह मंदिर टूटा और लेकिन इसके पहले भी चार बार टूट चुका था। ये चौथी पांचवी बार टूटा था और उसके ऊपर एक ढांचा, इसको मस्जिद कुछ लोग कहते, बाद में डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर कहते, वो वहाँ था। ऐसे बहुत सारे स्थान देश भर में हैं जिन स्थानों पर पहले कभी मंदिर थे, लेकिन आक्रमणकारियों ने वहाँ पर मंदिर तोड़ दिए और यह सिलसिला लगभग एक हजार वर्षों तक चला। अगर मीर कासिम से लगाएंगे तो और थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, गजनी से लगाते हैं तो 800 वर्ष तक। और इस बात के पर्याप्त प्रमाण भी है, बहुत सारे प्रमाण तो फरमान के ही है कि मंदिर तोड़ दिया जाए। वो आज यहाँ समय नहीं है, आप इतिहास में देखिए तो इतिहास में आपको फरमान मिल जाएंगे कि मंदिर तोड़ दिए जाएं, फला तारीख को फरमान जाता है, मंदिर तोड़ दिया जाए, मंदिर तोड़ दिया गया और फरमान तामील हुआ, उसका भी जवाब आ जाता है। यह भी डॉक्यूमेंटेड है कि वहाँ पर मंदिर तोड़ दिया गया और वहाँ पर मस्जिद बना दी गई। लेकिन स्वतंत्रता के बाद हिंदुओं के मन में था कि शायद हमारे स्थान वापस मिल जाएंगे, वो नहीं मिले। और नहीं मिले तो हिंदुओं के मन में स्वाभाविक रूप से एक बड़ा क्षोभ था और वह क्षोभ धीरे-धीरे ram mandir के प्राप्ति के संघर्ष के रूप में वो प्रकट हुआ। एक बड़ा आंदोलन चला, ये हम सब लोग जानते हैं।
उन्नीस सौ चौरासी से आंदोलन प्रारंभ हुआ तो भिन्न भिन्न प्रकार के कार्यक्रम होते थे। शिला पूजन है, कार सेवा है। दिल्ली की बड़ी भारी एक वोट क्लब की और रैली थी, संतों के सम्मेलन होते थे। लेकिन सारे देश भर में एक ऐसा वातावरण बना कि लोगों को लगने लगा, नहीं भाई ram mandir हिंदुओं को मिलना चाहिए। इस सारे आंदोलन में जो लोग सामने आए और जिन्होंने संघर्ष किया, उनमें महंत अवैद्यनाथ जी, रामचंद्र परमहंस, स्वामी सत्यमित्रानंद जी, श्रीमान अशोक जी सिंघल, मोरोपन जी, आचार्य गिरिराज किशोर जी, ये सब लोग थे। हजारों लाखों कार सेवक कार सेवा के लिए भी जाते थे और इस सारे उसमें शहीद भी हो जाते थे। पर सारा इतिहास आप लोगों ने सुना और एक दिन ढांचा टूट गया, बाद में फिर मुकदमे चलते रहे, केस चले, खैर अंततोगत्वा कुल मिला करके सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया और मंदिर का काम प्रारंभ हुआ। यह मंदिर निर्माण कोई एक सामान्य मंदिर निर्माण की घटना नहीं है। एक तो बात यह है कि सारे विश्व में बहुत सारी घटनाएं होती हैं। कुछ लोग कहते हैं इतिहास को क्यों बार-बार निकालते हैं, लेकिन इतिहास एक ऐसी बात है कि जिसको कोई भी कम्युनिटी कभी भुला नहीं सकती। हाँ, ये बात सच है कि इतिहास को लेकर के क्रिया प्रतिक्रिया न हो, रिएक्शंस न हो, ये तो समझ में आता है, लेकिन इतिहास भूलने की वस्तु कभी भी नहीं होती। इतिहास तो याद रखने के लिए ही होता है। और इतिहास से हम इतना हम समझते हैं कि वो इतिहास में जो खराब घटनाएं हैं उनकी और पुनरावृत्ति न हो। इस हिंदू समाज ने एक हजार वर्षों तक जो अनुभव किया और जो झेला वो बहुत, आ, कष्टकर था, वो दुखपूर्ण था। हजारों मंदिरों का टूट जाना ये कोई सामान्य घटना नहीं थी, असामान्य घटना थी। और इसलिए हिंदू जैसे ही मौका मिलता था फिर से मंदिर बनाने की कोशिश करता था, फिर टूटता था, फिर मंदिर बनाता था। रामधारी सिंह दिनकर ने इस, आ, संस्कृति के चार अध्याय में लिखा है कि बाहर के आक्रमणकारी बार-बार मंदिर तोड़ते थे और अवसर मिलते ही हिंदू समाज फिर से वहां पर नया मंदिर निर्माण करने की कोशिश करता था।
कोई बात ऐसी थी कि आक्रमणकारी हिंदू समाज के अंदर फिर से वही मंदिर बनाने की भावनाओं को तोड़ न सका। यह महत्वपूर्ण बात थी। 500 वर्ष के बाद, 600 वर्षों के बाद सोमनाथ को तो टूटे हुए 900 वर्ष हो गए। कोई बात तो ऐसी थी कि टूटे हुए खंडहर के ऊपर फिर से मंदिर बनाने की भावनाओं को तोड़ न सके। इतिहास साक्षी है कि वहां पर मंदिर बना है और मंदिर केवल कुछ लोगों ने बना दिया ऐसा नहीं, और एक बड़े मंदिर की आवश्यकता थी, कमी थी, ऐसा भी नहीं है। भगवान ram इस देश में आदर्शों के प्रतीक है। हमारा देश एक आध्यात्मिक देश है। आध्यात्मिक देश होने के नाते हमारे देश की एक जीवन की शैली है, जीवन की एक पद्धति है। हमने जीवन को, सारी प्रकृति को, मनुष्यों को, जीव जगत को, चर और अचर को एकात्म भाव से देखा है और उसके कारण से जीवन में कुछ मूल्यों का निर्माण हुआ है। वो जो जीवन के आदर्श और आदर्शों के भी जो आदर्श हैं वो ram हैं, और ram को लोगों ने मन में गहराई से बिठा लाए। मंदिर टूट गए, कोई बात नहीं, लोगों के मन में ram बैठे थे और इसलिए रामलला छोटा छोटा विग्रह लोगों ने अपने अपने घर में स्थापित कर लिया। बड़ा मंदिर टूट गया, जाने दो, कोई दिक्कत नहीं थी। अब ram हर घर में थे। ram पर गीत बनने लगे। बच्चे का जन्मदिन होता था तो ram का जन्मोत्सव मनाते थे। बेटे का विवाह होता था तो लगता था ram का ही विवाह हो, सारे गीत ram के ही विवाह के चलते थे। बेटी विदा होती थी तो सीता विदा हो रही है, ऐसे ही गीत थे। घर में वधू आ रही है तो वधू का आगमन ऐसे ही होता था जैसे कि घर में सीता का आगमन हो रहा हो। ram घर घर, घट घट, व्यक्ति व्यक्ति के हृदय में गहरे बैठ गए। ram जो है वो साक्षात धर्म के रूप थे, ram धर्म के ज्ञाता थे, ram धर्म के व्याख्याता थे, ram धर्म के धर्म के संरक्षक माने गए, धर्म के धुरीण माने गए। और ram को कहा गया कि ram जो है साक्षात अवतार है धर्म के। ram विग्रहवान धर्म है, अर्थात धर्म स्वयं रूप धर करके ram के रूप में प्रकट हो गया है, ऐसा लोगों के मन में गहरा बैठ गया। ऐसा क्यों बैठ गया? क्योंकि ram का परिवार, ram का वंश, जो रघु का वंश है, इसने बहुत सारे आदर्शों की स्थापना की है। वो आदर्श इतने गहरे हैं कि हजारों वर्ष बीतने के बाद भी लोगों को उनका विस्मरण नहीं होता। बार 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 स्मरण करने से उन आदर्शों के ऊपर चलने की प्रेरणा मिलती है।
ram स्थित प्रज्ञ है, जिसका वर्णन कृष्ण करते हैं गीता में, ram उसको जी के दिखाते हैं। अभी सायंकाल का तो समय है, दशरथ ने ram को बुला करके कहा है कि हम तुम्हारा राज तिलक करेंगे, कल का अच्छा शुभ मुहूर्त निकला है। ram निश्चिंत भाव से चले जाते, बहुत आनंद में नहीं आए। अभी एक दिन पूरा बीता नहीं है कि अगले दिन उनको पता लग गया कि अब तो वनवास जाना है। दशरथ ने नहीं कहा, ऐसा आलोक जी बता रहे थे, वो कैकेयी ने बताया है तुम्हारे पिता की ऐसी इच्छा है, वो वचन है, वह ठीक इतना पर्याप्त है। ram तुरंत चल देते हैं और जो सामग्री सारी रखी है चारों तरफ महल में उनके राज्याभिषेक के लिए, उसकी तरफ देखते भी नहीं। वो अच्छा बस मैं माँ से कौशल्या से अनुमति लेता हूँ, सीता को बताता हूँ, वो तैयार होकर के निकल जाते हैं। एक दो घंटे के अंदर ही ram वनवास की तैयारी कर, कर लेते। राज्याभिषेक चक्रवर्ती सम्राट का पुत्र राज्याभिषेक के लिए आनंद में डूब नहीं जाता है, चौदह वर्ष के वनवास की खबर सुनकर के परेशान नहीं होता, लेश मात्र भी इसके मन के ऊपर असर नहीं होता। इसका नाम ram है, ये वृत्ति ram की है। अब देखिए चक्रवर्ती सम्राट का बड़ा बेटा है जिसको राज तिलक होने वाला था, गंगा के किनारे खड़ा है, सीता जी और लक्ष्मण साथ में है, नदी पार करनी है, वो नाव वाला है। ram ने निर्देश आदेश नहीं किया है, हुक्म नहीं दिया, ram ने बड़ी विनम्रता से, देखिए स्वभाव देखिए ram का, ram केवट से नाव मांगते हैं, मांगी नाव मांगी है, लेकिन उस समय की डेमोक्रेसी देखिए, लोकतंत्र देखिए, सामान्य नाव चलाने वाले केवट का भी अधिकार देखिए आप। मांगी नाव न केवट आना, वो रिफ्यूज कर देना, मैं नहीं आऊंगा। मांगी नाव न केवट आना, केवट नहीं नहीं नहीं, पहले मेरी बात मान जाइए आप, तब मैं आता हूं। हजारों साल पहले चक्रवर्ती सम्राट का बेटा एक नाव वाले को बुलाता है और नाव वाला आता नहीं है, कहता है नहीं पहले मेरे कंडीशन, मेरी शर्त मान लीजिए, तब मैं नाव में चढ़ने को करूंगा। ram के स्वभाव ने उसको अधिकार दे दिया है। रघुवंश के राजाओं ने एक सामान्य व्यक्ति को यह अधिकार दिया हुआ है। रघुवंश के राजाओं की विनम्रता, शालीनता देखिए आप कैसे व्यवहार करते हैं। मनोहरा पर्रिकर चीफ मिनिस्टर थे, एक दिन एक किस्सा बता रहे थे हमको। बोले ऐसा हुआ, मैं स्कूटर पर जा रहे थे गोवा में, तो एक चौराहे पर रेड लाइट थी, हम थोड़ा खड़े हुए, बगल में गाड़ी आके खड़ी हुई, हमारा स्कूटर थोड़ा टकरा गया उस गाड़ी वाले से। कार वाला वो गाड़ी चला रहा लड़का नौजवान उतर करके आया, हमको लगा डांटने।
और हमसे बोलता है आप जानते नहीं हम किनके लड़के हैं। हमने हमने कहा किनके लड़के हैं आप, हमने पूछा उससे। तो एक वहां के किसी ऑफिसर के नाम बताया, मैं उनका बेटा। अच्छा अच्छा उनके बेटे हो, कोई बात नहीं, उनको हमारा नमस्कार बोलना, हम मनोहर पर्रिकर बोल रहे हैं, चीफ मिनिस्टर ना यहीं के, हम हम मनोहर पर्रिकर हैं, यहीं चीफ मिनिस्टर हैं बेटा, उनको बेटा हमारा नमस्कार बोलना, हमको जानते हैं वे। वो लड़का तुरंत दौड़कर गाड़ी में बैठा चला गया। कैसा अहंकार आ जाता है जरा सा, अगर पिताजी कहीं स्थान पर आ गए तो समझ में नहीं आता क्या हो गए वे। ram चित्रकूट पहुंच गए, सारी अयोध्या में हाहाकार मच गया, क्या हो गया ये। भरत को बुलाया गया तुरंत, भरत ननिहाल से आ गए। भरत ने कहा नहीं नहीं मैं राज्य लेने वाला नहीं मैं, ये राज तो अधर्म का राज होगा, अगर मैं ले लूंगा तो ये संभव नहीं है, मैं राज्य नहीं लूंगा। सब लोगों ने मनाया, लेकिन भरत ने मना कर दिया, नहीं सवाल है, प्रश्न ही नहीं उठता, ऐसा कैसे हो सकता है। और तुरंत भरत ने कहा नहीं सब चित्रकूट चलो, सब चित्रकूट आ गए। अब देखिए एक विलक्षण परिदृश्य है, सारे विश्व में कहीं देखने को नहीं मिलेगा, इतिहास में कहीं नहीं मिलेगा। दोनों भाई बैठे हैं, यहां राज्य को त्यागने की प्रतिस्पर्धा है। एक चक्रवर्ती सम्राट का राज्य है। ram कहते भरत अब तुम राज्य संभाल लो, और भरत कहते नहीं मैं नहीं लेने वाला, मैं कैसे राज्य करूंगा, संभव ही नहीं है, आप चलिए वापस। और देखिए वशिष्ठ कहते हैं, विश्वामित्र कहते हैं, माताएं कहती हैं, सब कहते हैं, लेकिन नहीं, ram टस मस नहीं हुए। रामो द्विर न विभाषते, ram दो बातें नहीं बोलता। एक बार जब आया है चौदह वर्ष, चौदह वर्ष के बाद ही शहर में जाएगा, चौदह वर्ष के पहले शहर में ram नहीं जाएगा, आप जाइए। तो चक्रवर्ती सम्राट का जो स्थान है एक फूल की तरह हो गया, जाए ऐसे फेंक देते थे, फेंक दिया। क्या विश्व में कोई उदाहरण देखते आप? एक भाई है वो कहता है मैं लेता नहीं, एक भाई कहता है मैं स्वीकार ही नहीं करता। भरत एक जंगल में आकर के कुटिया बना करके रहते थे, जमीन पर सोते थे, वैसे ही वस्त्र पहनते थे, वैसा ही भोजन किया चौदह वर्ष तक। ये ram के परिवार का जो आदर्श है, जो बड़े से बड़े राज्य को भी एक क्षण में छोड़ने को, ठोकर मारने को तैयार रहता है। एक बड़ा सुंदर प्रसंग कालिदास ने रघुवंश में लिखा है। एक तरफ भरत जो है ना, ये चक्रवर्ती सम्राट का मुकुट छोड़ चुका है और इस कारण से भरत का मस्तक पवित्र हो गया। रावण ने सीता को कहा तू जो है ये सारा लंका का साम्राज्य ले ले। सीता ने वहां ठोकर मार दी।
अब ram वापस आ गए। वापस आ गए तो ram, सीता, लक्ष्मण खड़े हैं और भरत ने साष्टांग प्रणाम किया है सीता के चरणों में। जब भरत प्रणाम कर रहे, भरत ने अपना मस्तक सीता के चरणों में रखा है। इस विषय का वर्णन रघुवंश में कालिदास ने किया है। और कालिदास कहते हैं, एक और चक्रवर्ती सम्राट का राज्य मुकुट त्यागने वाला ये मस्तक भरत का, और लंका के स्वर्णमयी लंका को त्यागने वाले, ठोकर मारने वाले चरण सीता के, दोनों एक दूसरे को पवित्र कर रहे हैं, ऐसा मिलन है ये। अन्योन्य पावनम भूत उभयम समेत्य, the head of Bharat that had declined the crown of Ayodhya and the feet of Sita that had rejected Lanka when offered by Ravan, both mutually sanctified, made pavan the other. अर्थात एक दूसरे को दोनों पवित्र कैसे कर रहे हैं, इसका वर्णन रघुवंश में कालिदास ने किया है। दोनों की पवित्रता को वर सुंदर ढंग से वर्णन करते हैं। लोकतांत्रिक मूल्यों की चर्चा आज बहुत चलती है। जब दशरथ को ध्यान में आया कि भरत ram को युवराज का पद दे, राज सिंहासन नहीं, युवराज का, युवराज के पद पर आसीन कर देते हैं। जब दशरथ के ध्यान में आया तो दशरथ ने सब राजाओं को बुलाया है। सब राजाओं को बुला करके दशरथ ने पूछा है, सब बड़े बड़े प्रमुख लोग सबको बुला करके पूछा है, भाई क्या मत है आपका, हमारे मन में तो ये आया है, अगर आपके मन में कुछ और बात हो तो आप बता दीजिए। इसका सुंदर वर्णन जो है वो वाल्मीकि ने किया है, मैं उस, उस वर्णन को नहीं करता हूं, लेकिन आपके पास अगर समय मिले तो अवश्य आप पढ़िए। The king summoned various prominent citizens who resided in various towns and also those who hailed from various other provinces. सबको बुला करके बैठा लाया, बताइए मेरे मन में बात आई थी, मैंने आपके सामने रखी है। This is what I have thought. If you find this decision to be well deliberated, then please approve my decision. Otherwise, tell me what I should do. हजारों साल पहले वो चक्रवर्ती सम्राट अपने बेटे को केवल युवराज पद पर आसन करना चाहते, लेकिन ये पूछ करके, परामर्श करके अकेले निर्णय नहीं कर रहे, कर सकते हैं, करते नहीं। तो आलोक जी ने एक रेफरेंस दिया, बताया विभीषण आ रहा है, साथ में लोग हैं। अब अब द्वंद्व हो गया, कुछ लोग अरे नहीं ये रावण के पास से आ रहा राक्षस लोग है, धोखा देगा, कुछ करेगा, गड़बड़ करेगा, नहीं नहीं नहीं, अब लेना नहीं, मार देना। ram जो है एक कॉन्सेंसस बनाते हैं, ram जो है सबसे परामर्श करते हैं। तो कुछ कहते हैं मत लो, कुछ कहते हैं नहीं नहीं ले लो। हनुमान जी कहते हैं नहीं नहीं मैं बताता हूं ले लो, मैं देख करके लंका में आया हूं, ये अच्छा आदमी है, ये भला आदमी है। सबकी सहमति होने के बाद ram जो है विभीषण को ले लेते। अर्थात हम जहां भी हैं, जिस भी स्थान पर हैं, हमारे साथ के पांच सात दस पंद्रह लोग हैं, उनके साथ हमारी सहमति बनती है, तब निर्णय करने की प्रवृत्ति कब से चली आ रही है, या आज नहीं बन गई। ram उसके प्रतीक है। अब देखिए अंतिम दिन युद्ध होने वाला है, युद्ध के लिए सेना पूरी तैयार है। अचानक ram के मन में आया एक बार और पूछ लेते हैं, जामवंत को बुलाए। जामवंत सबसे बुजुर्ग है। जामवंत भाई बताओ भाई क्या है तुम्हारा मतलब, कर दिया जाए आक्रमण? जामवंत कहते नहीं रुकिए। ram ने कहा क्यों? नहीं एक मौका और दीजिए, हो सकता है रावण मान जाए, फिर इतनी बड़ी सेना का संहार नहीं होगा, युद्ध बच जाएगा। ram तुरंत कहते हैं बिल्कुल ठीक, किसको भेजे? आओ अंगद को भेजो। तो वो सारे युद्ध की तैयारी होने के बाद हमारे एक सहयोगी ने ये कहा नहीं अभी रुक जाओ, तो रुक जाओ। फिर अंगद जाता है, बातचीत करता है, यदि परिणाम कुछ निकलता नहीं, उसके बाद भी ram जो है अपने सहयोगियों के साथ परामर्श करके, विचार करके, सर्वसहमति बना करके आगे बढ़ते हैं। ये ram ने कब से ट्रेडिशन डाला है, ध्यान में रखिए। अपने मित्रों की, सहयोगियों की जो बात मानता है वो ram है, और सहयोगियों की, मित्रों की बात नहीं मानता उस वृत्ति का नाम रावण है। ऐसा क्यों? मंदोदरी समझाती है, ये मानता नहीं। विभीषण समझाता है, ये मानता नहीं। अब एक सुंदर प्रसंग मारीच का है। तो मारीच को इस रावण ने कहा तू चला जा, जा ये सोने का हिरन बन के ऐसे कर ऐसे करना, और ram जाएंगे मारने, इतने में मैं सीता को लेके आ जाऊंगा। तो ये समझाता है, ये मत करो भाई।
इसका वर्णन भी वाल्मीकि ने बहुत सुंदर ढंग से किया है। मारीच जो है इसको समझाता है, ऐसा मत करो। तो मारीच कहता है, रावण सुनो, मीठी मीठी बात कहने वाले बहुत लोग होते हैं, ध्यान में रखना, लेकिन जो आवश्यक है, जरूरी है, लेकिन अप्रिय है, ये बात कहने वाले लोग कम होते हैं, ध्यान रखना। क्या कहता है? सुलभाः पुरुषा राजन सततम प्रियवादनः। प्रिय लगने वाली बात बार बार कहते हैं हमारे आसपास में आकर के, ऐसे लोग बहुत सुलभ है। सुलभाः पुरुषा राजन सततम प्रियवादिनः अप्रियस्य, जो अप्रिय है, च पथ्यस्य, जो योग्य है, वक्ता श्रोता च दुर्लभ। एक कहने वाला भी मुश्किल से मिलता है और सुनने वाला भी मुश्किल से मिलता है। रावण ये बात तुम ध्यान में रखो। रावण कहता है नहीं, जो मैं कह रहा हूं वही कर तू। बेचारा परेशान है मारीच, कहता है देख, या तो तू ram के हाथ से मरेगा, नहीं तो मेरे हाथ से मरेगा। ram के हाथ से हो सकता है बच जाए, अगर तू मेरे बात नहीं मानेगा तो तू अभी मर जाएगा। मृत्यु ध्रुवो यद मया विरुद्धतः, मेरे विरुद्ध जाएगा तो तेरी मृत्यु अभी तय है, बोल क्या करेगा। अब जिसको लगता है अगर अब मरना ही है तो अभी तो अभी तो मरने को टाला जाए, और दूसरा जब मरना ही है तो इसके हाथ से क्यों मरूं, ram के हाथ से ही मरूंगा। रामादपि च मर्तव्यम मर्तव्यम रावणादपि, ram के हाथ से मरूं और रावण के हाथ से मरूं, इस दोनों में अगर चॉइस है तो मर्तव्यम वरम रामो न रावण। अगर मरने के बारे में मेरी चॉइस ही है तो इसके हाथ से क्यों मरूंगा मैं, मैं ram के हाथ से ही मरता हूं। चलो अब देखिए बाद में वो किस्सा लंबा है, लेकिन वो मारीच भी कहता है कैसा मेरा भाग्य है, देखिए मैं भाग रहा हूं और मेरे पीछे ram भाग रहे हैं। देखिए जिसको देखने के लिए दुनिया परेशान है, जिसका दर्शन दुर्लभ होता है, वो मेरे पीछे पीछे भाग रहा है। देखिए कैसी अनोखी सृष्टि रची है। वो पीछे देखता है ram आ रहे, वो भागता है, इधर उधर भागता है, ram को परेशान करता है, लेकिन ram के हाथों मारा जाता है। इसमें, इसमें मूल बात क्या? मूल बात यह है, वक्ता श्रोता च दुर्लभ, जो बता रहा है। ram सबकी बात सुनकर मानते हैं, सहमति बनाते हैं और योग्य है उसको मान लेते हैं। रावण नहीं मानता है। जो सबको सुनकर मिलकर के परामर्श करके चलता है, इसको कहते हैं ram वृत्ति।
और जो अपनी अपनी करता है, तानाशाही दिखाता है, सुनता ही नहीं, मानता नहीं, जो निर्णय मन में आए वही करता है, ये रावण वृत्ति। एक हमारे मित्र हैं, उन्होंने एक प्रसंग सुनाया कथा में। भीष्म पितामह सरसैया पर लेटे हैं, बड़ा कष्ट है, उत्तरायण में सूर्य आ जाए तो प्राण छोड़ देंगे। कृष्ण को समाचार भेजा, कृष्ण आ गए, कृष्ण खड़े हैं, सरसैया पर भीष्म पितामह पड़े हैं, कृष्ण मुस्कुरा रहे, कृष्ण हंस रहे। भीष्म को अजीब लगा, मैं इतना कष्ट में हूं और ये हंस रहे। भीष्म कहते, प्रभु क्या हुआ, आप इतना क्यों मुस्कुरा रहे, हंस क्यों रहे? कृष्ण कहते हैं, नियति के ऊपर मैं हंस रहा हूं। अरे आप जटायु को लेकर के रो रहे थे, जटायु मर रहा था, मैं मर रहा हूं और आप हंस रहे हैं, ऐसा क्यों है? देते हैं कि जटायु को लेकर के जब मैं बैठा था तो जटायु प्राण छोड़ रहा था, तो सच बात है मैं रो रहा था, मैं ram रो रहे थे कि जटायु तो एक कम सामर्थ्यवान वाला व्यक्ति कोई है, लेकिन देख रहा है इस महिला पर विपत्ति आई है, उस महिला पर आए संकट के विरुद्ध वो लड़ रहा है। वो रावण से लड़ नहीं पाया, लड़ भी नहीं सकता था, लेकिन महिला पर विपत्ति आने पर जो लड़ता है प्राण की अपेक्षा न करते हुए भी, उसका नाम है जटायु वृत्ति। अपने प्राण जाएंगे इसकी इसकी चिंता न करते हुए किसी महिला को संकट से निकालने के लिए जो भिड़ जाता है रावण से और मृत्यु का आलिंगन करता है, इसको जटायु वृत्ति कही। मैं उसके उस त्याग वृत्ति को देख करके मैं रो रहा था, लेकिन महात्मन भीष्म पितामह जी, हे पितामह, जब द्रौपदी पर संकट आया तो उस सभा में आप बैठे थे, आप खड़े हो जाते तो दुर्योधन दुशासन की क्या ताकत थी, लेकिन आप खड़े नहीं हुए, आप शांत बैठे रहे, आप सिर नीचा करके बैठे थे वहां पर। आपके सामने अपराध हुआ, आपके सामने अत्याचार हुआ, आप कुछ नहीं बोले, अच्छा नहीं किया आपने। आपको अपनी प्रतिज्ञा अधिक प्रिय थी, आपको धर्म की रक्षा प्रिय नहीं थी, और इसलिए आपकी यह स्थिति है। मुझको हंसी इसलिए आ गई कि नियति ने क्या आपको दिया, इतना पौरुष पराक्रम होते हुए भी आप अपनी प्रतिज्ञा को बचाने के लिए अधर्म के साथ खड़े थे, इसलिए मुझको हंसी आ गई। बंधुओं, जटायु की वृत्ति यह सनातन है।
हर युग में ये प्रश्न खड़ा होगा कि हम धर्म के साथ खड़े हों कि हम अधर्म के साथ खड़े हों। तब ये निर्णय करना होगा हम कहाँ हैं। हो सकता है उसके लिए कुछ हमको देना पड़े, देना तो पड़ेगा, लेकिन हम धर्म के साथ ही खड़े हों, ये मुख्य बात है। दो प्रसंग ऐसे आते हैं ram के जीवन में, ram को लगता है कि शहर में जाना उचित नहीं है, मेरे को वनवास मिला है। जब बाली मर गया, सुग्रीव का राज्याभिषेक होने को है, ram लक्ष्मण को कहते जाओ शहर में अंदर जाओ, इसका राज्याभिषेक करो। सुग्रीव कहता है आप नहीं चल, नहीं हम नहीं जाएंगे, हमको वनवास मिला है, हम यहीं बैठेंगे, आप जाओ। तो लंका में रावण मर गया और जब विभीषण का राज्याभिषेक का प्रश्न आया तब फिर विभीषण ने कहा महाराज आप नहीं चल, नहीं हम नहीं जाएंगे, आप जाइए। कौन देखने वाला था? अयोध्या से हजारों मील की दूरी पर आप बैठे हैं और ram चले भी जाते तो किसी के मन में कोई प्रश्न आने का विषय भी नहीं था। लेकिन नहीं, ram जो है दोनों प्रसंगों पर अपने वचन का स्मरण करते हैं, अपने वचन को तोड़ते नहीं। ram, ram करुणा के सागर है। ram जानते हैं किसके मन में दुख है, किसके मन में कष्ट है, कहां वेदना है, किसको ध्यान में रखना। जब वापस लौटे आए हैं तो ram को समझ में आ गया कि सबसे ज्यादा दुखी प्राणी अयोध्या में कोई है तो कैकेयी है। कैकेयी मिलने नहीं आई, कैकेयी संकोच में बैठी है। ram को ध्यान में है। ram कौशल्या के पास नहीं गए, ram कैकेयी के पास गए। ram को मालूम है कि कैकेयी के मन में जो पीड़ा है वो असह्य नहीं है। हाँ ठीक है, एक क्षण को कैकेयी के मन में कुछ बात आई थी, वो क्षण भर कैकेयी तो ram को कौशल्या से ज्यादा प्रेम करती थी, लेकिन मंथरा ने जो इसके मन में बात डाल दी, इसके कारण से कैकेयी का मन जो है वो ऐसा हो गया। वो क्षण भर का है, वो दिन दो दिन का ही प्रसंग है बस। कैकेयी को अपनी भूल का आभास हो गया, लेकिन कर, कर क्या सकते, कुछ नहीं। युग युग तक चलती रहे कठोर कहानी, रघुकुल में भी थी एक अभागन रानी। ram जो है कैकेयी के पास गए और कैकेयी को मना करके आए। सबसे पहले कैकेयी के चरणों में जाकर के बैठ गए। ram भी रोते हैं, कैकेयी भी रोती है। कैकेयी का मन जो है ठीक हो गया। हम सबके परिवारों में, घरों में प्रसंग छोटा मोटा हो जाता है। तो जिसके मन में दुख है, जिसके मन में कष्ट है, जिसके मन में समस्या है, उसके पास जाकर के बैठना, तब घर चलता है। ram ये बात बताते हैं, ठीक है। अब कैकेयी की गलती को बार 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 बताने और दोहराने से कुछ बात बनेगी नहीं।
घर को बनाना है तो कैकेयी का की जो वृत्ति है, जो मंथरा ने डाली है, इसको घर से दूर रखो। चारों तरफ मंथराएं तो घूमती है। मंथरा, मंथरा भी एक स्वभाव है, ध्यान रखिए। हर घर में कलह करा देने का स्वभाव, उसका नाम मंथरा है। और भ्रमित हो जाती है बुद्धि जहां, इस भ्रमित बुद्धि का नाम कैकेयी है। अपने कोई बात हमेशा ध्यान में रखनी है। दशरथ की तीन पत्नियां हैं, लेकिन ram ने एक पत्नी का व्रत लिया है और बाद में आगे चल करके यह व्रत ऐसा हुआ इस देश में सर्वमान्य हो गया। एक पत्नी रखना, जब बड़ा यज्ञ होता है तो बहुत लोग आग्रह करते हैं ram को, नहीं आपका विवाह कर दे, नहीं नहीं विवाह नहीं, मेरी पत्नी सीता ही है, जहां भी होगी वही मेरी पत्नी है। सोने की सीता ला करके बिठा दो, वो चलेगा। दूसरा विवाह करने को ram किसी भी बात पर तैयार नहीं हुए। बंधु और बहनों, ram इस देश के महानायक है। ram एक ऐसा चरित्र है, ऐसा स्वभाव है, ऐसा एक विचार है, एक दर्शन है जो युग युग तक ऐसा चलता है। और लोगों के मन में एक कहानी ऐसी गहरी बैठी है जो संस्कार क्षम है। हर युग में, हर काल में, हर व्यक्ति के लिए कुछ न कुछ देने का सामर्थ्य ये कहानी रखती है। ram का परिवार ये दायित्व बोध सिखाता है, ram का परिवार देने का भाव सिखाता है, कर्तव्य सिखाता है। अधिकारों की बात कोई नहीं करता। ram भी देते हैं, भरत भी देते हैं, लक्ष्मण भी देते हैं, उर्मिला भी देती है, सब देते ही देते हैं। हमारी संस्कृति ये कर्तव्य बोध की है, अधिकार बोध की नहीं है। अधिकार बोध ये पश्चिम ने सिखाया और सबको मालूम है उसका अधिकार क्या है। बेटे को मालूम है मेरे अधिकार, बेटी को मालूम है मेरे अधिकार, पत्नी को मालूम है, पति को मालूम है, अध्यापकों को मालूम है, सारे लेबर को मालूम है, सबको मालूम है अपने अपने राइट्स। कर्तव्य क्या है? हमारे यहां कहा गया है तुम कर्तव्य करो, उस कर्तव्य के अंदर आपका अधिकार है। और धीरे धीरे पूरी हमारी सोसाइटी, समाज जो, जो कर्तव्य आधारित था, ड्यूटी बेस्ड था, वो ट्रांसफर हो रहा है राइट बेस्ड सोसाइटी के अंदर। बहुत बड़ा खतरा है, ध्यान में रखिए। ram का पूरा परिवार और ram का जीवन इतना गहराई से बैठ गया, सारा देश राममय है, राममय है। और ram जन्मभूमि के इस आंदोलन में हम लोगों ने बहुत गहराई से इस बात को देखा है। अनेक प्रसंग हैं, कार सेवकों के प्रसंग है, सन्यासियों साधुओं के प्रसंग हैं। जब ये आंदोलन चल रहा था, नब्बे इक्यानवे की बात रही होगी, एक स्थान पर मैं वामदेव जी महाराज का प्रवास करा रहा था। एक सकरी सी गलियों में जाना था, स्कूटर पर बैठाल करके स्वामी वामदेव जी महाराज को मैं लेकर के जा रहा था।
चारों तरफ मांस बिकने की दुकानें थी, सकरी सी गली थी। एक उसमें एक धर्मशाला में ऊपर महिलाओं की बैठक थी, 300-400 महिलाएं वहां एकत्रित थी। वामदेव जी महाराज तो बड़े परम शाकाहारी व्यक्ति, गंगा के किनारे रहने वाले वीतरागी व्यक्ति थे, परम संन्यास्त थे। हमसे बोलते हैं, अरे कहाँ कहाँ तू हमको घुमाएगा, हम जीवन में कभी ऐसे स्थानों पर नहीं गए, हमने गंगा किनारा भी नहीं छोड़ा। फिर अंत में कहते चलो कोई बात नहीं, ram का मंदिर बन जाएगा, हम ये भी देख लेंगे, सब जाने दो। नब्बे इक्यानवे बानवे जो कार सेवा चली, उस कार सेवा के समय हजारों लाखों कार सेवक आते थे। एक एक आश्रम में पांच पांच हजार दस दस हजार कार सेवक आ जाते थे। अभी नृत्य गोपाल दास जी के यहाँ एक संस्मरण मेरे को सुनने को मिला। ऐसा था, नृत्य गोपाल दास जी की मणिराम छावनी थी, उस छावनी के अंदर दसियों हजार कार सेवक आ गए। चारों तरफ कार सेवक ही कार सेवक, भोजन चलता रहता था, लोग आते जाते रहते थे। कोई जूता चप्पल पहन के वहां घूम रहे, वहां घूम रहे, यहाँ चढ़ गए, रसोई के पास आ गए, सब। तो, तो वहां के जो प्रबंधक थे उनको बड़ा अजीब लगता था, वो बनाते थे, व्यवस्था बन नहीं पाती थी। बाद में नृत्य गोपाल दास जी के पास जाकर के उन प्रबंधकों ने कहा, महाराज जी हम बहुत कष्ट में। क्या कष्ट है तुमको? ये कार सेवक कहाँ कहाँ घूमते हमको समझ में नहीं आता, हम, हम नियंत्रण नहीं कर पा रहे, क्या करें? नृत्य गोपाल दास जी थोड़ी देर को गंभीर हुए और बाद में बोलते हैं, तुमको मालूम नहीं है, ये ram जी का घर अच्छा बन जाए इसके लिए अपना घर छोड़ करके आए हैं। कि भगवान ram का घर अच्छा बन जाए इसलिए अपना घर छोड़ करके तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक से आए हैं। ये जहां जाए वहां जाने दो, ये सब पवित्र लोग हैं, चिंता मत करो। ये जो वृत्ति इन लोगों की थी, साधुओं की, सन्यासियों की और कार सेवकों की भी, कितना भी कष्ट का काम मिला ये करते रहे, आंदोलन पर आंदोलन चलाते रहे और अंत तो गत्वा ram मंदिर बना। ये ram मंदिर एक पत्थर का बड़ा एक भवन मात्र नहीं है, ये सारे विश्व को धर्म का एक शाश्वत संदेश देने वाला एक सनातन मंदिर है। अब तक लोगों के मन में था, अब प्रकट रूप में अयोध्या में है। इतना ही अंतर है। सभी को बहुत बहुत नमस्कार।